नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे और अपना व्यापार अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। गाइज़, आज जिस topic के ऊपर बात करने वाले हैं उस topic का नाम आपने थंबनेल के ऊपर देख ही लिया होगा। गाइज़, एक कंपनी है जिसका नाम है हीरो फिनकॉर्प फाइनेंस लिमिटेड, जो कि एक फाइनेंस कंपनी है और लोन बांटते हैं जो लोग, ठीक है। गाइज़, जब ये लोन देते हैं तो इनके पास एक क्षमता ये भी होती है कि उन्हें लोन निकालना भी होता है, और जो लोन निकालने के लिए लोग रखे जाते हैं उन्हें कहा जाता है Recovery Agent. Recovery Agent या कलेक्शन एग्जीक्यूटिव भी कहा जाता है। गाइज़, बहुत जगह इनकी Salary की विषय में बहुत चर्चा रहती है, कहीं कुछ है कहीं कुछ है। आज हम इसी topic के ऊपर बात करने वाले हैं कि Hero Fincorp Finance private limited में जो एग्जीक्यूटिव होते हैं, जो रिकवरी एग्जीक्यूटिव होते हैं, कलेक्शन एग्जीक्यूटिव होते हैं, उनकी Salary कितनी होती है। गाइज़, पूरी वीडियो देखना बहुत ही बढ़िया वीडियो है, इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। अगर आप रिकवरी के क्षेत्र में कदम रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके बहुत लाभदायक साबित होने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी मेरी प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को Subscribe जरूर कर लेना, क्योंकि आप वीडियो देख लेते हो और चैनल को Subscribe नहीं करते हो। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करके बताना, और कमेंट तो ज़रूर करना, उसमें आप बताना कि क्या आप भी Recovery Agent हैं। चलिए शुरू करते हैं। Hero Fincorp finance private limited जो होती है गाइज, वो ना कुछ लोन बांटते हैं, लोन देते हैं। इसमें व्हीकल लोन ज़्यादा होते हैं, ठीक है। टू व्हीलर जो लोन होते हैं इसमें ज़्यादातर लोन वही होते हैं, ठीक है। और तरह के भी लोन ये करते हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं सिर्फ Recovery Agent की कलेक्शन की बात, ठीक। जो भी ये लोन करते हैं गाइज, चाहे वो टू व्हीलर हो चाहे फोर व्हीलर हो, ठीक है। फोर व्हीलर तो हमारी नॉलेज में कम है, लेकिन टू व्हीलर लोन ये बहुत करते हैं, ठीक। ज़्यादातर क्योंकि हीरो की आप सभी को पता होगा कि भाई हीरो की कितनी डिमांड होती है। तो Hero Finance जब इन्हें लोन करता है, उस तो लोन देने के बाद उनकी जो सबसे बड़ी परेशानी होती है, उनकी ये परेशानी सबसे बड़ी होती है कि उन्हें पैसा रिकवर करना होता है, और पैसा रिकवर करते हैं जो एजेंट होते हैं, जो कलेक्शन एजेंट होते हैं, कलेक्शन एग्जीक्यूटिव जो होते हैं, वही पैसा रिकवर करने में मदद करते हैं, ठीक है। गाइज, हर जगह इनकी Salary अलग-अलग होती है, कहीं ये कमीशन बेस भी होते हैं, कहीं ये Salary बेस भी होते हैं, ठीक। इसमें जो एजेंट पैसे कमाते हैं वो दो तरीके से कमाते हैं, एक तो कमीशन के बेस पे, इंसेंटिव के बेस पे, और दूसरा जो कमाया जाता है वो कमाया जाता है Salary के बेस पे। Salary गाइज देखो, इस पे काबिलियत के ऊपर दी जाती है, ठीक है। वो आपके एक्सपीरियंस के ऊपर दी जाएगी कि भाई आपको एक्सपीरियंस कितना है। अगर आपको थोड़ा एक्सपीरियंस है तो आपको Salary कम दी जाएगी। जैसे देखो सपोज that कि भाई एक से पाँच साल तक का एक्सपीरियंस तो ये मांगते ही मांगते हैं कि भाई आपको दो तीन साल का तो एक्सपीरियंस कहीं ना कहीं से होना ही चाहिए। लेकिन उसके बाद अगर आपके पास कुछ ज़्यादा ही एक्सपीरियंस है Recovery Agent का किसी और कंपनी में या किसी फाइनेंस कंपनी में, तो आपको Salary बहुत अच्छी मिल जाती है। अगर यदि आपका वो पाँच साल से ऊपर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको ज़्यादा Salary मिल जाती है। गाइज, इसमें जो भी आपकी Salary होती है, एक Recovery Agent के तौर पे जो आपको पे किया जाता है Salary के रूप में वो होता है दो लाख पर ईयर। गाइस दो लाख पर ईयर आपको प्रो, प्रोवाइड किया जाता है यदि आपके पास एक से लेके तीन या पाँच साल तक का एक्सपीरियंस है, ठीक है। उसमें चाहे दो साल का हो, ढाई साल का हो, तीन साल का हो, वो कोई मायने नहीं रखता। आपके पास इस इनके बीच में अगर एक्सपीरियंस है तो आपको दो लाख तक प्रोवाइड हो जाता है Salary के रूप में, ठीक है, पर ईयर। आप अब डिवाइड कर सकते हो बारह से इसे, ठीक। लेकिन इसमें एक चीज़ ये होती है कि आपको ना कहीं कहीं इंसेंटिव भी देखने को मिल जाता है जिसके बेस पे आपकी Salary अच्छी बन जाती है। जितना आप रिकवर करते हो उसका ही पैसा आपको बढ़िया रूप में प्रोवाइड हो जाता है, ठीक। अब बात करते हैं हम जो पाँच साल से ऊपर वाले हैं। इसमें भाई कुछ एजेंट ऐसे होते हैं जो पुराने एजेंट होते हैं, जो पुराने हैं इस Field में, उनको क्या Salary पैकेज मिलता है, उनको क्या Salary देते हैं हीरो कंपनी वाले, ठीक है। गाइज उनको जो Salary प्रोवाइड की जाती है वो प्रोवाइड होती है दो लाख से तीन और साढ़े तीन लाख के बीच तक, ठीक है, पर ईयर, ठीक है। पर ईयर की बात चल रही है गाइस, पर मंथ की बात मत सोचना, पर ईयर की बात चल रही है यहाँ पर, पर मंथ मत सोचना, कभी आप पर मंथ सोचने लगो कि भाई चार लाख या तीन लाख पर मंथ सा कमाता है, नहीं गाइस, पर ईयर की बात कर रहा हूँ मैं। एनुअली जो पे आउट होता है उसमें आपको यही पे आउट होता है हर जगह ज़्यादातर ज़्यादातर, ठीक है गाइज। ये कंफर्म नहीं कि भाई आपको यही प्रोवाइड होता है, ज़्यादातर आपको यही प्रोवाइड होता है, ठीक है, कि भाई दो लाख तक तो उन्हें प्रोवाइड होता है जो एक से तीन साल या पाँच साल तक जिनके पास एक्सपीरियंस होता है, और जिनके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होता है उन्हें तीन लाख साढ़े तीन लाख तक का पे आउट प्राप्त हो जाता है Salary के रूप में। ज़्यादातर पे आउट Salary यही होती है, लेकिन कहीं कहीं अलग हो जाता है, कहीं क्योंकि एक्सपीरियंस होता है, कहीं इंटरव्यू जो होते हैं उसमें आप अगर उच्च कोटि का इंटरव्यू दे रहे हो तो आपको Salary कुछ ज़्यादा मिल जाती है, ठीक है गाइज। लेकिन ये जो भी मैंने आपको बता बताई वो एम्बिशन बॉक्स के अनुसार आपको बताया गया है, ठीक है ना गाइज। ये कंफर्म नहीं होता कि भाई यही है, ठीक है ना, कुछ मिलती जुलती होती है, ठीक। बस यही बात बतानी थी गाइज आपको। ये वीडियो आपके लाभदायक साबित हो मैं आशा करता हूँ, ठीक है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो गाइज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट फिर से है मेरी कि चैनल को Subscribe ज़रूर कर देना गाइज़, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हो Subscribe नहीं करते हो, ठीक है। आपके छोटे भाई का चैनल है, इसे सपोर्ट कीजिए, ठीक है। Thank you very much guys. Comment करके ज़रूर बताना क्या आप भी Recovery Agent की Field में हैं या नहीं। Thank you very much.